नमस्कार, मैं हूं dr. sunil satyarth. आज के वीडियो में जानेंगे महिलाओं में गर्भपात के लक्षण, कारण और घरेलू उपाय। सर्वप्रथम जानते हैं गर्भपात है क्या। ayurveda के अनुसार हमारे शरीर में तीन तरह के दोष होते हैं, वात, पित्त और कफ, जिनके असंतुलन होने के कारण शरीर में विभिन्न प्रकार के विकार पैदा होते हैं। इसी तरह गर्भपात में वात और का दोष का असंतुलन हो जाने से गर्भवती महिलाओं का गर्भपात या गर्भस्राव होने की आशंका बढ़ जाती है। 80% गर्भपात 0 से 13 सप्ताह में हो जाता है। अगर आनुवंशिक अनियमितता है तो गर्भपात 0 से 13 सप्ताह के बीच में हो जाता है। 0 से 6 सप्ताह में ज़्यादातर खतरा होता है। इन दिनों में गर्भपात होने की आशंका बहुत ज़्यादा होती है, जिसमें महिलाओं को पता ही नहीं चलता कि वो pregnant है या मासिक धर्म की अनियमितता है। गर्भपात होने के कारण क्या है? कभी-कभी गर्भपात यूट्रस की कमजोरी के कारण भी होता है, जिससे गर्भाशय ग्रीवा की क्षमता में कमी कहा जाता है, जिसकी वजह से भ्रूण गर्भ में नहीं रुक पाता है। सर्विकल अपर्याप्तता की वजह से गर्भपात आमतौर पर दूसरी तिमाही में हो जाता है, जिसके कारण कुछ हार्मोन्स की समस्याएं जैसे प्रोजेस्टेरोन की कमी या एस्ट्रोजन की अधिकता, ब्लड शुगर और थायराइड जैसी बीमारियां। अब सवाल ये आता है कि आखिर बार-बार गर्भपात क्यों होता है? महिलाओं का इम्यून सिस्टम का कम होना गर्भपात होने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इम्यून सिस्टम कम होने से गर्भवती महिलाएं संक्रमण रोग का शिकार हो जाती हैं, जिसके कारण गर्भपात हो जाता है। महिलाओं में कुछ हार्मोन्स जैसे प्रोजेस्टेरोन, एस्ट्रोजन हार्मोन्स पाए जाते हैं जो गर्भ की रक्षा करते हैं। अगर गर्भवती महिला में ये हार्मोन्स असमान या असंतुलित हो जाएं तो गर्भपात होने की आशंका बढ़ जाती है। महिलाओं की अधिक उम्र होने पर भी गर्भपात का जोखिम हो सकता है, क्योंकि अंडाणु की खराब गुणवत्ता का होना मुख्य कारण होता है गर्भपात होने का। कभी-कभी माता-पिता के जीन्स में अनियमितता हो जाती है, जिसके कारण गर्भाशय में बच्चा अधिक गंभीर हो जाता है और गर्भपात हो जाता है। अनियमितता कुछ आनुवंशिक भी होती है, जो क्रोमोसोम्स का अनियमित होना बार-बार गर्भपात होने का मुख्य कारण होता है। अगर गर्भवती महिला का ब्लड ग्रुप आर एच निगेटिव है और बच्चे का ब्लड ग्रुप आर एच पॉजिटिव है तो गर्भपात की समस्या आ सकती है, क्योंकि बच्चे की रक्त कोशिका माँ के खून से नहीं मिल पाती है, जिसके कारण गर्भपात होने की आशंका बढ़ जाती है।
कुछ महिलाएं गर्भावस्था में खून की कमी का शिकार हो जाती हैं, जिसके वजह से भी गर्भपात हो जाता है। इनके अलावा कुछ अन्य कारण भी हैं, जैसे ज़्यादा एंटीबायोटिक लेना, धूम्रपान करना, ज़्यादा मात्रा में कैफीन युक्त पदार्थ लेना, अल्कोहल आदि पीना। कुछ अन्य जैसे कि विटामिन सी की अधिकता। विटामिन सी किसी भी इंसान के लिए काफ़ी अहम होता है, क्योंकि यह विटामिन आपके शरीर की इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। लेकिन अक्सर नेचुरली गर्भपात करने के लिए विटामिन सी का इस्तेमाल करने के लिए सलाह दी जाती है। ऐसा माना जाता है कि अगर गर्भिणी को बहुत ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी का सेवन कराया जाए तो खुद ब खुद गर्भपात हो जाता है। अगर किसी गर्भवती महिला को विटामिन सी वाले फल खासकर आंवला का सेवन अधिक मात्रा में करे तो गर्भपात होने की पूरी संभावना हो जाती है। इसलिए विटामिन सी युक्त आहार का बहुत अधिक मात्रा में सेवन गर्भवती महिलाओं को बिल्कुल करना ही नहीं चाहिए। पुदीना भी एक कारण है गर्भवती महिलाओं के अंदर गर्भपात होने का। पुदीने का तेल या पुदीने की चाय का रोज सेवन करने से महिलाओं में गर्भपात हो सकता है। इसलिए गर्भावस्था में इसके सेवन से भी आपको परहेज करना चाहिए। कच्चा पपीता और अनानास भी एक कारण है गर्भपात के लिए। पपीते के बारे में आप सभी ने सुना होगा, क्योंकि हर गर्भवती स्त्री को यह सलाह दी जाती है कि वो पपीते से दूर रहें, वरना उन्हें भी गर्भ से जुड़ी समस्याएं पैदा हो सकती हैं, क्योंकि पपीते और अनानास में पपेन नाम का रसायन पाया जाता है जो गर्भपात को बढ़ावा देता है। इसलिए प्रेगनेंसी के समय पपीता व अनानास नहीं खाना चाहिए। ग्रीन टी आजकल प्रचलन में है और हर कोई ग्रीन टी पीना चाहता है, लेकिन ग्रीन टी का इस्तेमाल महिलाओं को नहीं करना चाहिए जो गर्भवती हैं, क्योंकि ग्रीन टी या हरी चाय से शरीर में फ़ायदे तो होते हैं, जैसे कि वजन कम करता है, शरीर को चुस्त रखना, हृदय को स्वस्थ रखना आदि, लेकिन अगर इसका इस्तेमाल गर्भवती स्त्रियां करती हैं तो गर्भपात होने की संभावना बढ़ जाती है। आइए अब जानते हैं गर्भपात रोकने के कुछ घरेलू उपाय। सबसे पहला है लौकी का जूस, जो हर किसी के घर में मिल जाएगा। जिन महिलाओं को बार-बार गर्भपात की समस्या होती है उन महिलाओं को नियमित तौर पर लौकी का जूस या सब्जी खिलानी चाहिए। धतूरे के जड़ की माला गर्भवती स्त्रियों में धतूरे की जड़ की माला बनाकर पेट के नीचे बांध देना चाहिए। ऐसा करने से बार-बार हो रहे गर्भपात की समस्या कम हो जाती है।
पलाश के पत्ते का उपयोग भी गर्भ को रोकने के लिए किया जाता है। गर्भधारण के लिए पलाश के पत्ते वरदान से कम नहीं है। गर्भधारण से पहले महीने में एक पत्ता, दूसरे महीने में दो पत्ते, इसी तरह हर महीने के हिसाब से उतने पत्ते दूध में मिलाकर गर्भवती स्त्री को दिया जाए तो गर्भ सुरक्षित रहता है। हमारे घरों में मिलने वाला गाजर, जो अक्सर लोग हलवा बना करके भी खाते हैं, गाजर का भी एक अपना अलग ही महत्व है। गर्भावस्था में एक गिलास दूध में एक गाजर का रस मिलाकर उबाल लें। जब आधा रह जाए तो इसे गर्भवती महिला को पीने के लिए दे देना चाहिए। इसका प्रयोग प्रतिदिन करना फायदेमंद होता है। जिन महिलाओं का गर्भ नहीं ठहर रहा हो वह इस नुस्खे को आजमा सकते हैं, इससे आवश्यक फायदा मिलेगा। यह नुस्खा बहुत सी महिलाओं के लिए कारगर साबित हो चुका है। हींग का प्रयोग भी प्रेगनेंसी में महिलाओं को करना चाहिए। महिलाओं को अपने खाने में हींग का प्रयोग करना चाहिए, जिससे महिलाओं में गर्भपात की समस्या कम हो जाती है। इसलिए शुरुआती महीनों में महिलाओं को गर्भपात के खतरे से बचने के लिए हींग को अपने खाने में शामिल करने की सलाह दी जाती है। फिटकरी का भी प्रयोग किया जाता है। जिन महिलाओं को गर्भावस्था के कुछ समय बाद खून आने लगता है, जिसके कारण गर्भपात होने का अंदेशा लग, लगा रहता है, तो उस समय एक चम्मच पिसी हुई फिटकरी को कच्चे दूध के साथ पानी मिलाकर लेने से गर्भपात रुक जाता है। महिलाओं को जब गर्भवती होने की जानकारी मिलती है, उसी समय अपने डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए, क्योंकि गर्भपात 80% महीने के शुरुआती दिनों में ही होता है। इसलिए गर्भवती महिलाओं को महीने के शुरुआती दिनों में अपने डॉक्टर से संपर्क जरूर करना चाहिए, जिससे पता चल सके कि आप और आपका बच्चा स्वस्थ है या नहीं। कोई भी प्रश्न अगर हो इससे रिलेटेड तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।